नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है इन्वेस्ट राइट की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में म्यूचुअल फंड की एक ऐसी कैटेगरी के बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा जिसमें कि आपको रिस्क थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा और रिटर्न्स आपको काफ़ी बेहतर देखने को मिलेंगे। देखिए दोस्तों, म्यूचुअल फंड में आपको काफ़ी सारी कैटेगरीज देखने को मिलती है जिसमें आप कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि मेरे लिए कौन सी कैटेगरी बेस्ट है। तो ये सब डिपेंड करता है कि आपकी रिस्क टॉलरेंस कैसी है। आज जिस कैटेगरी के बारे में मैं बात करने वाला हूं, इस कैटेगरी में आपके रिस्क को मिनिमाइज करने की कोशिश की जाती है और आपके रिटर्न्स को बढ़ाने की कोशिश की जाती है। अगर आप एक एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, अगर आप लॉन्ग टाइम तक पैसे को निवेश करना चाहते हैं म्यूचुअल फंड में, तो इस कैटेगरी को आप देख सकते हैं। चलिए कैटेगरी के बारे में बात करते हैं दोस्तों। कैटेगरी आती है हाइब्रिड कैटेगरी। हाइब्रिड, अब हाइब्रिड कैटेगरी क्या होती है, यहां आपको एक कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। यहां आपका पैसा डेट में भी निवेश किया जाता है और यहां आपका पैसा इक्विटी में भी निवेश किया जाता है। समझते हैं कैसे। देखिए दोस्तों, ये हाइब्रिड का मतलब है डेट प्लस इक्विटी, इसी को बोलते हैं हाइब्रिड। डेट में भी आपका पैसा रहेगा, यानी कि गवर्नमेंट स्कीम्स में या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में भी आप कह सकते हैं। इक्विटी यानी कि stock market में, शेयर्स में आपका पैसा निवेश किया जाएगा, इसी को बोलते हैं हम लोग hybrid funds. अब hybrid funds में कौन सा प्लान आपके लिए बेहतर हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे। इसको थोड़ा सा मैं रब कर देता हूं। देखिए, हाइब्रिड कैटेगरी में भी आपको काफ़ी सारी कैटेगरीज देखने को मिलती है। यहाँ मैं बात करूंगा aggressive hybrid कैटेगरी के बारे में। अब एग्रेसिव जो हाइब्रिड कैटेगरी है ये कैसी है और कैसे इसके रिटर्न्स है, इसको हम डिटेल में समझते हैं। देखिए, फंड का नाम है ICICI Prudential equity and debt fund. Fund का नाम पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ, ICICI Prudential Prudential equity equity and debt. देखिए, नाम से ही क्लियर है, इक्विटी एंड डेट, यानी कि आपका पैसा स्टॉक में भी जाएगा और आपका पैसा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में भी जाने वाला है। aggressive hybrid कैटेगरी है, यानी कि आपका मेजर पैसा इक्विटी में रहेगा लेकिन एक छोटा पोर्शन आपका डेट में भी रहेगा, यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में भी कुछ पैसा आपका यहाँ जरूर रखा जाएगा। जितना पैसा डेट में रहेगा वहां आपके पैसे को सिक्योरिटी मिलेगी, जितना पैसा इक्विटी में रहेगा यहाँ आपके पैसे पर रिटर्न्स अच्छे बनेंगे। तो जो लोग एक मीडियम रिस्क के साथ म्यूचुअल फंड में निवेश करना चाहते हैं वो लोग इस कैटेगरी को देख सकते हैं। तो चलिए आगे बात करते हैं कैसा इसका फंड साइज है, कैसे इसके रिटर्न्स है, ताकि आपको एक बेहतर आइडिया हो सके कि क्या ये कैटेगरी मेरे लिए सही है या फिर नहीं। चलिए फंड साइज की बात करूं, चौंतीस हज़ार सात सौ तैंतीस करोड़, चौंतीस हज़ार सात सौ तैंतीस करोड़ रुपए लोगों ने इस फंड में निवेश किए हुए हैं। फंड साइज काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी पैसा लोग इस फंड में निवेश कर रहे हैं, आपके सामने है। एक्सपेंस रेशियो की बात करूं, 1.02% का एक्सपेंस रेशियो देखने को मिलता है। हालांकि एक्सपेंस रेशियो थोड़ा सा यहाँ ज़्यादा मुझे लग रहा है। होल्डिंग्स पर आ जाते हैं। होल्डिंग्स से और भी चीज़ें यहाँ आपको क्लियर होने वाली हैं। देखिए, डेट में कितना पैसा निवेश है पहले वो देख लेते हैं। डेट का मतलब है गवर्नमेंट स्कीम्स में, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी में आपका पैसा रहने वाला है वो यहाँ रखा गया है कितना, चौबीस परसेंट। चौबीस परसेंट पैसा आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में है। इक्विटी में, अब इक्विटी में जो आपका पैसा है वो लार्ज कैप में, मिड कैप में और स्मॉल कैप में, तीन जगह डाइवर्सिफिकेशन यहाँ पैसे का होता है, आप सभी जानते हैं। तो जो पैसा आपका इक्विटी में है, 72.6% पैसा इक्विटी में है, उसमें से 61.94% यानी कि लगभग लगभग बासठ परसेंट पैसा तो आपका इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में ही जा रहा है। मिड कैप 5.92% और स्मॉल कैप में केवल 4.71% पैसा निवेश किया जाएगा। तो देखिए आपके सामने है कि यहाँ रिस्क को कितना कम करने की कोशिश की गई है। पहले तो 24% पैसा आपका पूरा सेफ साइड निवेश किया जाएगा। उसके बाद जो पैसा आपका स्टॉक्स में जाना है यानी कि share market में जाना है, उसमें से भी लगभग बासठ परसेंट पैसा तो आपका इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में ही जा रहा है। बाकी का 5 या 6% आप कह लीजिए मिड कैप में और लगभग 5% आपका स्मॉल कैप में। काफ़ी बढ़िया डाइवर्सिफिकेशन है, रिस्क को काफ़ी कम करने की कोशिश यहाँ की गई है। देखिए रिटर्न्स की अगर मैं बात करूँ, लास्ट के 5 इयर्स के रिटर्न्स अगर आप देखें तो 21% के आसपास के रिटर्न्स हैं और अगर आप लास्ट के 10 इयर्स के रिटर्न्स देखें तो 19% के रिटर्न्स इस फंड ने जनरेट किए हैं पिछले 10 सालों में। अब ये पैसे को निवेश किस सेक्टर में करता है जो इतने बढ़िया रिटर्न्स इस फंड ने जनरेट किए हैं? देखिए फाइनेंस के सेक्टर में, एनर्जी के सेक्टर में, ऑटोमोबाइल के सेक्टर में, हेल्थ केयर में और कम्युनिकेशंस वाले सेक्टर्स में ये अपने पैसे को निवेश कर रहा है। अगर मैं टॉप की होल्डिंग्स की बात करूं, एनटीपीसी लिमिटेड में, आईसीआईसीआई बैंक में, मारुति सुजुकी में, भारती एयरटेल लिमिटेड में और एचडीएफसी बैंक, ये इसके टॉप की होल्डिंग्स हैं जिनके स्टॉक्स में पैसे का ज़्यादा एक्सपोजर रखा गया है। तो होल्डिंग्स काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी बढ़िया बढ़िया स्टॉक्स में ये पैसे को निवेश कर रहा है। और बाकी 24% पैसा आपके सामने है, ये तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में है, ये पैसा तो आपका वैसे भी सेफ साइड है। तो एक कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा इस फंड में हमें देखने को मिल रहा है। अगर आप थोड़ा सा मॉडरेट रिस्क के साथ निवेश करना चाहते हैं, रिस्क को थोड़ा सा कम करना चाहते हैं, तो फंड काफ़ी ज़बरदस्त है। रिटर्न्स भी आपके सामने है, 19% के रिटर्न्स पिछले 10 साल में इस फंड ने बनाकर दिए भी हैं। अगर आपने आज से 10 साल पहले, एक एग्जाम्पल यहाँ लेकर समझते हैं हम लोग, 10 साल पहले आपने मानकर चलते हैं एक लाख रुपए का लमसम अगर इस फंड में कर दिया होता, एक लाख रुपए का लमसम यानी कि 2024 है अभी, 2014 में अगर आपने कर दिया होता तो उस एक लाख रुपए की वैल्यू 19% के हिसाब से आज की डेट में क्या हो जाती, उस पर बात करते हैं। देखिए, आज से 10 साल पहले का एक लाख रुपए जो आपका निवेश किया गया है उसकी वैल्यू होती 5.69 लाख। और अगर ये फंड इसी तरह से कंटिन्यू हमें यही रिटर्न्स देता है, मैं ये नहीं कहता कि ज़्यादा दे रहा है, देखिए रिटर्न्स ज़्यादा भी हो सकते हैं, रिटर्न्स कम भी हो सकते हैं, ये तो पॉसिबिलिटीज़ रहती है म्यूचुअल फंड में। जो लोग म्यूचुअल फंड को समझते हैं इतना तो जानते हैं कि रिटर्न्स घटते बढ़ते यहाँ रहते हैं। इस फंड ने आगे भी अगर अगले 10 साल में भी 19% का ही रिटर्न दिया नेक्स्ट 10 ईयर्स में, तो यानी कि 5.69 लाख रुपीस जो आपके टोटल आपका एक लाख रुपए का जो निवेश था, अगर आप उसको कैलकुलेट करें टोटल 20 ईयर्स के लिए अगर आप इस पैसे को निवेश कर दें, कैलकुलेट करते हैं तो वैल्यू हो जाएगी बत्तीस लाख बयालीस हज़ार रुपये की। ये वैल्यू आपकी बन जाएगी किससे? केवल एक लाख रुपए के निवेश से। केवल एक लाख रुपए की वैल्यू बत्तीस लाख रुपए तक आपको देखने को मिल सकती है। और फंड बहुत ज़बरदस्त है, आपके रिस्क को यहाँ काफ़ी कम करने की कोशिश फंड मैनेजर द्वारा पूरी तरह से की गई है और रिटर्न्स आपके सामने, रिटर्न्स काफ़ी ज़बरदस्त हैं। अगर आप अगले 10 साल के लिए, 15 साल के लिए कोई एसआईपी स्टार्ट करना चाहते हैं, बिल्कुल हाई रिस्क वाले फंड से आप निवेश करने से डरते हैं, मिड कैप से, स्मॉल कैप से, तो hybrid fund की जो कैटेगरी है आप इसको देख सकते हैं। लमसम भी आप यहाँ कर सकते हैं और एसआईपी भी आप इस फंड में स्टार्ट कर सकते हैं। फंड काफ़ी बढ़िया है, रिटर्न्स भी बढ़िया हैं और आपने देखा कि एक लाख रुपए की वैल्यू बत्तीस लाख रुपए तक भी ये फंड बना सकता है। तो फंड काफ़ी बढ़िया है, होल्डिंग्स अच्छी हैं। मैंने आपको सेक्टर वाइज भी होल्डिंग्स बताई, फाइनेंस और एनर्जी के सेक्टर में मेजर एक्सपोजर है इसका, तो फ्यूचर में ये अच्छे रिटर्न्स जनरेट कर सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे दोबारा कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन नहीं है, केवल एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाया गया है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।